आज मैं लेकर आई हूँ गेहूं के आटे से बनने वाला इतना टेस्टी और हेल्दी नाश्ता कि पाँच से सात मिनट में ये नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है। तो चलिए इसकी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक कटोरी गेहूं के आटे से हम इस नाश्ते को बनाकर तैयार करेंगे। यहाँ पर हमने चॉपर लिया है जिसमें हमने एक कटोरी अच्छे से फ्रेश मटर डाले हैं। आप चाहें तो इनको मिक्सी में भी दरदरा सा पीस सकते हैं। हमें यहाँ पर इनको मोटा मोटा ही पीसना है, ज़्यादा बारीक हमें बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि हम इस नाश्ते को एकदम से काफ़ी अच्छा टेस्टी और कुरकुरा बना रहे हैं, तो ज़्यादा हमें नहीं पीसना है। तो ये हमारा तैयार है। चलते हैं गैस की तरफ। अब यहाँ पर हमने कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल लिया है। ऑयल को हम अच्छे से गर्म होने देंगे। यहाँ पर हमने थोड़ा सा जीरा, राई और मिर्ची ऑयल में डाल दिए हैं। अब इनको हम यहाँ पर ऑयल में अच्छे से चटकने देते हैं। उसके बाद जो हमने मोटे मोटे मटर दरदरे करके रख रखे थे, अब इसको हम ऑयल में डाल देंगे यहाँ पर। और इनको हमें मीडियम फ्लेम पे सिर्फ दो मिनट के लिए भुनना है, ज़्यादा टाइम के लिए हमें इसे बिल्कुल भी नहीं भुनना है। तो इनको अच्छे चलाते हुए आपको दो मिनट के लिए भून लेना है। इसमें हमें कुछ भी नहीं ऐड करना है अभी। तो मीडियम फ्लेम पे इनको हमें अच्छे से यहाँ पर भून लेना है। तो इनको आप चलाते हुए रहें इसी तरीके से। तो देखिए मटर हमारी अच्छे से भुन चुकी है। गैस मैंने बंद कर दिया है यहाँ पर। इनको हम ऐसे ही छोड़ देंगे, इनको हमें ठंडा करना है अच्छे से। यहाँ पर हमने एक बाउल लिया है जिसमें हमने एक कटोरी गेहूं का आटा लिया है। जिस कटोरी से हमने मटर लिए थे उसी कटोरी से हमने आटा लिया है। दो चम्मच हमने यहाँ पर बारीक वाली सूजी ऐड करी है। अगर आपके पास सूजी नहीं है तो आप चावल का आटा भी इसमें ऐड कर सकते हैं। Half teaspoon chilli flakes, one teaspoon तिल लिए हमने यहाँ पर। स्वाद अनुसार यहाँ पर हम नमक ऐड करेंगे। थोड़ा सा हम यहाँ पर हल्दी पाउडर ऐड कर रहे हैं इसमें, और थोड़ा सा हम यहाँ पर कुटा हुआ दरदरा सा धनिया ऐड कर रहे हैं। इससे काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है इस नाश्ते का। एक छोटी साइज़ का हमने प्याज यहाँ पर बारीक चॉप करके दिया है। थोड़ा सा हमने हरा धनिया दिया है। अब यहाँ पर हमने जिस कटोरी से आटा दिया था उसी कटोरी से हमने एक कटोरी पानी दिया है। पानी हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे ताकि इसमें कोई लम्स ना बने। तो यहाँ पर हम थोड़ा थोड़ा पानी ऐड कर रहे हैं इसमें। पानी की हमें और ज़रूरत लगेगी अभी। तो यहाँ पर हमें एक कटोरी पानी हमने इसमें डाल दिया है, बाकी हमें और पानी की ज़रूरत है इसमें। तो पहले हम इनको अच्छे से मिक्स कर देंगे, उसके बाद इसमें और पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हमें टोटल डेढ़ कटोरी पानी लगा है, आधा कटोरी पानी हमें बच चुका है यहाँ पर। तो इसे बेटर को हमें अच्छे से मिक्स करना है कि इसमें कोई गुठली कोई लम्स बिल्कुल भी ना रहे। तो इसको हमें अच्छे से फेंटना है यहाँ पर। तो बस इसी कंसिस्टेंसी का हमें बैटर चाहिए यहाँ पर, ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा गाढ़ा। एक कटोरी आटे में हमें डेढ़ कटोरी पानी लगा है, आधा कटोरी पानी हमारा बच चुका है। अब हमारे मटर भी अच्छे से ठंडे हो चुके हैं। अब इन मटर को हम इस बैटर में ऐड कर देंगे यहाँ पर। मटर डालने के बाद हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है। इसके बाद हमें इसमें कुछ भी ऐड नहीं करना है बाकी। तो यहाँ पर हमने मटर डाल दिया। मटर आप ठंडे करके ही लें इसमें। तो मटर को हमने इसमें ऐड कर दिया है। अब इनको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे यहाँ पर। तो इनको अच्छे से मिक्स कर दें आप। और इसी तरह से आप मोटे मोटे मटर रखें, इससे हमारा नाश्ता एकदम कुरकुरा, एकदम चटपटा सा नाश्ता बनकर तैयार होगा। तो चलिए इनको फ्राई करते हैं। हमने उधर ऑयल भी गर्म होने के लिए रख दिया है। तो यहाँ पर मैं इनको शेलो फ्राई कर रही हूँ। आप चाहे तो इनको डीप फ्राई भी कर सकते हैं। ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। यहाँ पर हम चम्मच की मदद से इसमें बैटर डालेंगे।
तो यहाँ पर आप जितना बड़ा बनाना चाहते हैं उस हिसाब से इसमें आप बैटर डाल सकते हैं। तो यहाँ पर हम थोड़ा थोड़ा बैटर ऐड करेंगे इसमें। तो यहाँ पर एक बैच में जितना फ्राई होगा इतना बैटर हमने इसमें डाल दिया है। तो इनको आपको मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना है। इस तरह से आप चम्मच की मदद से इस पर ऊपर से भी ऑयल डाल दें ताकि हमारा नाश्ता ऊपर से भी अच्छे से पक जाए। तो इस तरह से हमें करना है, उनको मीडियम फ्लेम पे फ्राई करें आप। तो एकदम से कुरकुरा हमारा नाश्ता बनकर तैयार होगा। अगर आप ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हैं तो मसाला आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें ऐड कर सकते हैं। हमने इसमें चिल्ली फ्लेक्स भी ऐड किया, हरी मिर्ची भी ऐड की है। अब इस नाश्ते को हम यहाँ पर पलट देंगे। एक मिनट के बाद ही आप इस नाश्ते को पलटें। तो इस तरह से हम सारे नाश्ते को पलट देंगे। इस तरह से आप तीन से चार बार इस नाश्ते को अच्छे अलटते पलटते हुए फ्राई करें ताकि ये इस पर अच्छा सा कलर आ जाए और ये अच्छे से क्रिस्पी हो जाए हमारा नाश्ता। तो इस तरह से हमने इस नाश्ते को पलट दिया है। तो इसको हम अच्छे से फ्राई होने देंगे यहाँ। यहाँ पर तीन मिनट लगते हैं इस नाश्ते को अच्छे से फ्राई होने में। तो इस नाश्ते को हमने वापस से पलट दिया। इस तरह से आप देख लें कि नाश्ता हमारा अच्छा सा कुरकुरा हो जाए। उसी के बाद इस नाश्ते को आप निकालें। तो यहाँ पर इसको अच्छे से पलटना है आपको। आप देख सकते हैं नाश्ता हमारा अच्छे से फ्राई हो चुका है यहाँ पर। तो इसको हम हल्का सा और यहाँ पर फ्राई कर लेंगे। तो नाश्ता हमारा कंप्लीट हो चुका है, इसको अब हम प्लेट में निकाल लेंगे। इस नाश्ते को फ्राई करते टाइम आप गैस की फ्लेम को पूरे टाइम मीडियम ही रखें। अगर आप किसी को लो फ्लेम पे फ्राई करेंगे तो नाश्ता हमारा कुरकुरा बिल्कुल भी नहीं बनेगा। इसी तरह से हम बाकी बैटर से भी इसी तरह से नाश्ता बनाकर तैयार कर लेंगे। तो एक बार इन विंटर के सीज़न में आप इस नाश्ते को ज़रूर से बनाएँ, बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ता है ये। एकदम चटपटा सा कुरकुरा सा हमारा नाश्ता बनकर तैयार हुआ था। तो इसी तरह से हम बाकी नाश्ते को भी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो हमने यहाँ पर सारे नाश्ते को अच्छे से फ्राई कर लिया है। नाश्ता हमारा कंप्लीट है। आप इसको चाय, चटनी, केचप के साथ ले सकते हैं। एकदम कुरकुरा और चटपटा सा हमारा नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। मैं इसको बताती हूँ आपको, आप इसकी आवाज़ से पता लगा सकते हैं कि हमारा एकदम कुरकुरा सा नाश्ता बनकर तैयार हुआ है और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट में, बहुत ही कम टाइम में हमने इस नाश्ते को बनाकर तैयार किया है। बहुत ही इजी नाश्ते की रेसिपी है। इस तरह से आप सुबह में झटपट से इस नाश्ते को बना सकते हैं और अपने बच्चों के लिए लंच बॉक्स में इस नाश्ते को रख सकते हैं। काफ़ी हेल्दी और टेस्टी नाश्ता है। इस रेसिपी को लेकर अगर आपका कोई भी सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नई रेसिपी में नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए थैंक यू सो मच. आज मैं लेकर आई हूँ सूजी का एकदम halka fulka chatpata ऐसे नाश्ते की रेसिपी जो सिर्फ पाँच मिनट में बनकर तैयार हो जाता है। हाँ, ये नाश्ता सिर्फ पाँच मिनट में बनकर आपकी प्लेट में आ जाएगा। ये इतना शानदार नाश्ता, एकदम kurkura chatpata. तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो का कोई भी पार्ट आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। यहाँ पर हमने एक कटोरी बारीक वाली सूजी ली है और दो चम्मच यहाँ पर हमने मैदा लिया है। मैदे की जगह पर आप बेसन भी ले सकते हैं। अब एक कटोरी हमने यहाँ पर छाछ का इस्तेमाल किया। अगर आपके पास छाछ नहीं है तो आप इसको पानी से भी बना सकते हैं और या फिर इसमें दो चम्मच जितना दही डाल सकते हैं। अब यहाँ पर हमने एक प्याज लिया है और थोड़े से हमने यहाँ पर हरे मटर को दरदरा मोटा मोटा पीसा है इनको।
और थोड़ा सा हमने इसमें हरा धनिया ऐड किया है। इसमें मैं पुदीने का फ्लेवर काफ़ी अच्छा आता है इस नाश्ते में। अगर आपके पास पुदीना है तो उसको ज़रूर इसमें डालें। तो इस तरह से हम इसको हाथ से ही कट करके डाल देंगे इसमें पुदीने को। अब यहाँ पर हमने एक हरी मिर्ची ली है, उसको भी हम डाल देंगे यहाँ पर। तीखा आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं, नमक स्वाद अनुसार लिया है हमने। और यहाँ पर हमने थोड़ी सी राई ली है, थोड़ा सा हम इसमें जीरा ऐड करेंगे यहाँ पर। तो मसाला आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं। मैंने इसमें हरी मिर्ची भी डाली है, थोड़ा सा चिल्ली फ्लेक्स लिया अब सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। यहाँ हमें थोड़े से पानी की ज़रूरत लगेगी तो इसमें हम अब आगे पानी ऐड करेंगे इसमें। तो आप इसे बिना छाछ से भी बना सकते हैं यहाँ पर। तो सिर्फ आप इसमें दो चम्मच जितना दही डाल लें, बाकी पानी डाल लें। यहाँ पर हमने दो से तीन चम्मच जितना पानी इसमें ऐड किया। ज़्यादा पतला बैटर हमें बिल्कुल भी नहीं रखना है इस नाश्ते के लिए। और ये suji ka nashta है, आप सोचेंगे तेल में जाने के बाद बिखर जाएगा, ये बिल्कुल भी नहीं बिखरेगा। मैं जिस तरह से आपको बता रही हूँ, आप इसी तरह से इस नाश्ते को बनाएंगे तो एकदम से kurkura chatpata सा नाश्ता बने। आप चाहें तो इस बैटर को दो मिनट का रेस्ट दे सकते हैं। मैंने इसको बिल्कुल भी रेस्ट नहीं दिया है। तो चलिए ऑयल गर्म हो चुका है तो इसको फ्राई करते हैं। तो यहाँ पर हम इनको शेलो फ्राई कर रहे हैं, डीप फ्राई बिल्कुल भी नहीं कर रहे हैं। आप चाहें तो इनको डीप फ्राई भी कर सकते हैं। अब एक चम्मच से हम जितना बैटर, आप छोटे बड़े नाश्ते के ऊपर डिपेंड है कि आप कितना बड़ा नाश्ता बना रहे हैं। तो हम यहाँ एक बैच में चार पीस फ्राई होंगे। तो यहाँ पर मैंने एक एक चम्मच जितना बैटर इसमें डाला है। अब इनको हम मीडियम फ्लेम पे यहाँ पर फ्राई करेंगे। अब यहाँ पर हम थोड़ा सा करछी से ऊपर ऑयल डाल देंगे ताकि हमारा नाश्ता ऊपर से भी अच्छे से पक जाए। तो suji ka nashta है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इसमें, डेढ़ से दो मिनट लगेंगे इसको फ्राई होने में। तो मैंने कहा पाँच मिनट में आपका ये नाश्ता आपके प्लेट में आ जाएगा बनकर। तो अब इस नाश्ते को हम पलट देंगे यहाँ पर। तीस से चालीस सेकंड बाद इस नाश्ते को आप पलट दें। देखिए इस पर एक अच्छा सा कलर आ चुका है एक साइड से। तो इस तरह से इसको हम अच्छे से सावधानी से पलट देंगे। वो देखिए suji ka nashta है पर ये बिखरा बिल्कुल भी नहीं है इसमें। और अगर इस नाश्ते को आप पानी से बनाते हैं, अगर इसका पानी से घोल बनाते हैं तो एंड में आप थोड़ा सा खाने वाला सोडा होता है वो डाल लें, इससे इसी तरह का नाश्ता बन के आएगा। तो इस नाश्ते को हमने तीन से चार बार अच्छे से पलटा है यहाँ पर। तो आप इसको अलटते पलटते अच्छे से फ्राई कर लें जब तक कि अच्छा सा कुरकुरा नहीं हो जाता। तो देखिए हमारे नाश्ते पे काफ़ी अच्छा सा कलर आ चुका है, नाश्ता हमारा अच्छे से फ्राई हो चुका है यहाँ पर। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा कलर आया है इस पर। तो इसको हम निकाल लेंगे यहाँ पर अब। तो आप देख सकते हैं इस नाश्ते के टेक्सचर से पता लगा सकते हैं कि नाश्ता एकदम कुरकुरा हमारा बना है। तो इस तरह से हम नाश्ते को प्लेट में निकाल लेंगे यहाँ पर। तो इन सर्दियों के मौसम में एकदम halka fulka chatpata nashta, जब आपको कुछ समझ ना आए कि क्या बनाना है तो इस तरह से आप नाश्ता बना सकते हैं। काफ़ी halka fulka nashta है ये। तो इसी तरह से हम बाकी नाश्ते को भी फ्राई कर लेंगे यहाँ पर। आप गैस की फ्लेम को आप मीडियम ही रखें पूरे टाइम के लिए, हाई भी ना करें लो भी ना करें। अगर आप लो फ्लेम कर देंगे तो नाश्ता हमारा कुरकुरा बिल्कुल भी नहीं बनेगा। इस तरह से हम सारे ही नाश्ते को फ्राई कर लेंगे यहाँ पर।
तो देखिए हमने यहाँ पर सारे ही नाश्ते को अच्छे से फ्राई कर लिया है। एक बैच के नाश्ते को फ्राई होने में सिर्फ दो मिनट लगते हैं। तो इस तरह से दो मिनट में आपका नाश्ता फ्राई हो जाएगा और तीन मिनट इसके बैटर को बनाने में लगेंगे आपको। तो इस तरह से पाँच मिनट में नाश्ता बिल्कुल बनकर तैयार हो जाता है। तो देखिए हमने सारे नाश्ते को अच्छे से यहाँ पर फ्राई कर लिया है। तो नाश्ता हमारा सारा कंप्लीट है। आप इस नाश्ते को चाय, चटनी, केचप के साथ ले सकते हैं। वीडियो में आप यहाँ तक पहुँच ही गए हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में इस नाश्ते की रेसिपी को ज़रूर से शेयर करें। आप देख सकते हैं बाहर से एकदम कुरकुरा, अंदर से एकदम जालीदार हमारा ये नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। तो इस तरह से आप सुबह नाश्ते में बना सकते हैं, बच्चों के लंच बॉक्स में इस नाश्ते को दे सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में इस नाश्ते की रेसिपी को ज़रूर से शेयर करें। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है इस रेसिपी को लेकर तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलते हैं एक नई रेसिपी में नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए थैंक यू सो मच।